लेटेस्ट वीडियोज़ के अपडेट को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें।
हेलो दोस्तों, आज हम आपके सामने एक नया टॉपिक लेकर हाजिर हुए हैं और वो टॉपिक है एम एस powerpoint का home tab. M S PowerPoint का बेसिक नॉलेज का ट्यूटोरियल इससे पहले पेश किया जा चुका है। आज हम home tab के बारे में देखेंगे। आप ध्यान से देखिएगा, home tab के सभी ऑप्शन को हम तेजी से कवर करेंगे और उम्मीद है कि आपको समझ में भी आएगा। हम स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, पूरा यहाँ से यहाँ तक जो टूल पट्टी आप देख रहे हैं, ये आपकी पूरी home tab की पट्टी है। इसमें कई ग्रुप है, clipboard, slides, font, paragraph, drawing, editing, कई ग्रुप है। अब जैसे अगर हम बात करते हैं पहले क्लिपबोर्ड को, तो इसमें कट, कॉपी, पेस्ट और फॉर्मेट पेंटर जैसे ऑप्शन मिलते हैं। किसी मैटर को कट या कॉपी हम कर सकते हैं। जैसे हमने कोई भी मैटर यहाँ लिखा राजा, अब इस मैटर को हमें कॉपी करना है तो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे इसको, यहाँ से चलिए कॉपी करिए और यहाँ जाकर यहाँ जाके आप पेस्ट कर सकते हैं। देखिए वो मैटर आपका यहाँ पर भी आ गया, आप ध्यान से देख सकते हैं, राजा बगल में भी आ गया है। ठीक है, अब फॉर्मेट पेंटर देखना। फॉर्मेट पेंटर क्या होता है, जैसे आपने यहाँ पर ये राजा लिखा है, राजा को आप यदि आ, कुछ फॉर्मेटिंग कर देते हैं, जैसे हमने इसको रेड कर दिया, ठीक है, इसे यहाँ का यूज भी देख लीजिए, और इसे हमने बड़ा कर दिया, इसका भी यूज देख लीजिए, ठीक है, बोल्ड कर दिया, इसका भी यूज देख लीजिए। ये हमने फॉर्मेटिंग लगा दिया। अब हम चाहते हैं इस फॉर्मेटिंग जैसा ये फॉर्मेटिंग है वैसा ही हम नीचे रमन को भी वैसा ही कर दें, जैसा ऊपर ये है वैसा नीचे रमन को भी कर दें। तो इसके लिए फॉर्मेट पेंटर काम करता है। पहले इसको सेलेक्ट करिए, फॉर्मेट पेंटर यहाँ ऑप्शन है, ध्यान से देखिएगा, ये कट का है, कॉपी का है, पेस्ट का है और ये फॉर्मेट पेंटर, इस पर इस पर क्लिक करिए, ठीक है ना, क्लिक करेंगे, अब ये फॉर्मेट पेंटर बन गया। अब इस पर करना है, इस पर क्लिक कर दीजिए। देखिए जैसा राजा था वैसा क्या हो गया, रमन हो गया। ये क्लिपबोर्ड का ऑप्शन था। नई स्लाइड लानी हो, नई स्लाइड लानी हो तो आप यहाँ चलिए, न्यू स्लाइड पर क्लिक कर दीजिए, आपके देखिए नई स्लाइड आ जाएगी। जैसे ये स्लाइड था वैसे ये स्लाइड, एक स्लाइड नई और आ गई। यहाँ हम कुछ अलग ढंग से लिख लेते हैं, जैसे न्यू शक्ति, यहाँ आप डाल लेते हैं कंप्यूटर, ठीक है। यहाँ पर भी आप कुछ ले सकते हैं। देखिए इसका भी लेआउट वैसा ही है जैसा उसका था। अगर हम इस लेआउट को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ चलिए, ये लेआउट चेंज करने का ऑप्शन है, यहाँ क्लिक कर दीजिए। लेआउट करता क्या है, लेआउट के द्वारा आप बहुत आसानी से कोई भी मैटर बना सकते हैं, क्योंकि ये मैटर लिखने के लिए जगह देता है, ये ऑटोमेटिक फॉर्मेटिंग कर देगा। जैसे अब हमें यहाँ कुछ लिखना हो, मान लीजिए कंप्यूटर की मेमोरी के बारे में, मेमोरी आर वाई दो प्रकार का होता है, इंटरनल और एक्सटर्नल। देखिए बहुत आसानी से आप लिख सकते हैं इसको। अब मेमोरी के बारे में कुछ लिखना हो, जैसे इंटरनल मेमोरी लिखना हो, रैम, रैम, रोम लिख सकते हैं। एक्सटर्नल मेमोरी के बारे में लिखना हो, hard disk, floppy disk, C D, D V D, ऐसे हम लिख सकते हैं। मतलब इसे हमें फॉर्मेट नहीं बनाना पड़ा, बना बनाया फॉर्मेट मिल गया, हम सीधे कर सकते हैं। देखिए ये भी था, ये ये हमने यहाँ कर दिया। अब हमें अगर इसी फॉर्मेटिंग को, इसी के लेआउट को चेंज करना है तो इस पर क्लिक करिए और यहाँ चलिए, तब यहाँ मत जाइएगा वरना न्यू स्लाइड है, यहाँ लेआउट पर चलिए, इसके लेआउट ऐसा करना है, इस टाइप से क्लिक कर दीजिए, ऐसा हो जाएगा। यहाँ पे आप लिख सकते हैं कंप्यूटर। अब यहाँ कंप्यूटर के बारे में अगर कुछ लिखना हो तो वो लिख सकते हैं। ये कंप्यूटर के बारे में हमने कुछ लिख दिया लोरम कमांड से, तो आप लिख सकते हैं। इस टाइप से देखिए आपकी स्लाइड तैयार हो गया। और ये ऑप्शन का भी प्रयोग आपने यहाँ पर देख लिया, न्यू स्लाइड का भी प्रयोग देख लिया, लेआउट का भी, और रीसेट। अगर आपने कहीं पर कुछ क्लिक कर दिया है, जैसे आप एक नई स्लाइड और ले लीजिए। अब यहाँ पर मान लीजिए हमने यहाँ कुछ लिखा, तो जब आप रीसेट कर देंगे तो वो स्टार्टिंग में आ जाता है। या आपने इसको क्लिक किया, रीसेट कर देंगे, वो पूर्ववत हो जाएगा जैसा था। इस टाइप से काम करता है। सेक्शन, अगर स्लाइड के, अगर आपने कई स्लाइड बना रखी है और उसमें से स्लाइड चार स्लाइड एक सेक्शन करना चाहते हैं, बाकी स्लाइड एक सेक्शन, तो वहां सेक्शन आप जोड़ सकते हैं। ये चीज ध्यान रखिए आप। जैसे सेक्शन का यूज अभी आगे हम आपको और अच्छे ढंग से बताएंगे। सेक्शन के द्वारा आप स्लाइड को पर कुछ स्लाइड पर अलग थीम लगा सकते हैं, कुछ पर अलग थीम लगा सकते हैं। ये सेक्शन का यूज है, आगे हम इसके बारे में आपको और अच्छे से बताएंगे थीम सेक्शन में, ठीक है। और ये हो गया। अब प्लस, अब इसे मोटा करना, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, ये समझ ही रहे हैं आप, ठीक है। ये कर सकते हैं। शैडो लाना है, शैडो आप ला सकते हैं, इसको सेलेक्ट कर लीजिए, क्लिक करने देखिए कुछ शैडो नुमा आ जाएगा, ठीक है। बीच से काटना है, बीच से कट जाएगा आपका। बड़ा स्पेसिंग बड़ा करना है, बड़ा छोटा, ज़्यादा स्पेस देना है, कम स्पेस देना है, और कम करना है, टाइट कर सकते हैं। इसे बड़ा छोटा यहाँ से भी कर सकते हैं आप, यहाँ से भी बड़ा कर सकते हैं और छोटा कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से इसका चेंज सभी इस लोअर केस में, सेंटेंस केस में ये सेलेक्ट नहीं है, इसको पूरा सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। और आ, सभी आपके लोअर में, टॉगल में एक अक्षर बड़ा बाकी सब छोटा। टॉगल जैसे अपर केस कर दीजिए, पहले कैपिटलाइज ईच वर्ड करिए, हर शब्द का पहला अक्षर बड़ा, हर शब्द का पहला अक्षर बड़ा। देखिए एन बड़ा एस बड़ा। अगर आप टॉगल कर देंगे तो जो बड़ा वो छोटा, जो छोटा वो बड़ा। ये देखिए आपका हो गया बड़ा और छोटा, छोटा ही बड़ा। कंट्रोल जेड कर दीजिए, पहले जैसा हो जाएगा। इसे कलर चेंज कर सकते हैं। ये आपका फॉर्मेटिंग है, जो भी फॉर्मेटिंग इस पर लगा है हटाना है, क्लिक कर दीजिए, सब हट जाएगा। कंट्रोल जेड कर दीजिए, वापस आ जाएगा। बुलेट नंबरिंग लगाना है, कुछ आपने लिखा उस पर बुलेट नंबरिंग लगाना है। मान लीजिए आपने इस ये स्लाइड लिया, यहाँ पर ही कुछ लिख दिया, इसे यहाँ कुछ भी लिख दिया, मोबाइल, यहाँ मोबाइल के बारे में ही आपने कुछ लिख रहे हैं। अब यहाँ पर फिलहाल तो ऑलरेडी यहाँ बुलेट लगा हुआ है, ऑलरेडी यहाँ पर जो भी आप लगाएंगे तो आप जैसे लिख दिया राजन, सुरेश, कुछ भी। अब ये बुलेट नंबरिंग चेंज करनी है, यहाँ से आप जाके चेंज भी कर सकते हैं। देखिए उस टाइप के नंबर आ जाएंगे। जैसा आपको पहले इसको सेलेक्ट कर लीजिए, फिर यहाँ से कोई और बुलेट, वो बुलेट आ जाएगा। नंबर लगाना है, यहाँ से क्लिक करिए, वो नंबर आ जाएगा। देख रहे हैं ना, ये नंबरिंग आ जाएगा। जैसे यहाँ बुलेट था लेकिन यहाँ से क्या आ गया, नंबरिंग आ गया। बुलेट नंबरिंग आप चेंज कर सकते हैं यहाँ से जाकर। अब इस टेक्स्ट को बीच में करना है, देखिए बीच में हो गया, ध्यान से देखिएगा, राइट साइड हो गया, जैसा उचित हो जस्टिफाइड वैसा हो जाएगा। अब इसे एक कॉलम में, फिलहाल तो ये एक ही कॉलम में है, दो कॉलम का मैटर ही नहीं है। फिलहाल दो कॉलम में करना है, आप दो कॉलम कर सकते हैं, तीन कॉलम कर सकते हैं, लेकिन मैटर उतना बड़ा नहीं है तो इसलिए एक ही कॉलम में रहेगा। अगर आपको और भी, जैसे अभी आप इसमें कई मैटर लिख दीजिए, अगर आपको दो तीन कॉलम देखना हो, अब इस मैटर को सिलेक्ट करिए, यहाँ चलिए टू कॉलम पे, देखिए दो कॉलम में हो गया ना, ध्यान से देखिए दो कॉलम में दिख रहा है, ठीक है। और तीन कॉलम में करना, थ्री कॉलम, देखिए तीन कॉलम में दिखने लगा मैटर, ठीक है। ऐसे आप कर सकते हैं। फिलहाल इसको हम फिर से वन कॉलम में कर देते हैं। लाइन की स्पेस को बढ़ाना है, थ्री कर दीजिए, देखिए लाइन की स्पेस देखिए ज़्यादा हो गया, ज़्यादा हो गया स्पेस। फिर से स्पेस कम करना है, यहाँ चलिए जैसा था, अब देखिए अब वन पॉइंट फाइव कर दीजिए या वन कर देंगे और कम हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए कम हो गया स्पेस, ठीक है। और इस टाइप से अब अगर ये सारे ऑप्शन कंप्लीट हो गए, इसमें टेक्स्ट को आगे पीछे मूव कराने के लिए होता है। ये देखिए इधर मूव करता है, ये आपके इधर मूव करता है, टेक्स्ट को आगे पीछे मूव कराने के लिए ये दोनों होते हैं, इसे इंडेंट कहते हैं। और ये डिक्रीज और इंक्रीज से काम करता है ये, ठीक है। और ये डायरेक्शन आपका क्या होता है, जैसे टेक्स्ट का कोई डायरेक्शन देना है आपको, उसके लिए छोटा टेक्स्ट कुछ लिखिए, इसे डिलीट कर देते हैं।
अब यहाँ पर हमने कुछ भी लिख दिया, अब इसे डायरेक्शन में आप देना है, ऐसे करिए, देखिए बड़े में हो गया, ध्यान से देखिए, इस थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ तो आपको दिखेगा, देख रहे हैं ऐसे हो गया। डायरेक्शन चेंज करना है ऐसे कर दीजिए, डायरेक्शन सीधा करना है, डायरेक्शन सीधा करना है ऐसे कर दीजिए, डायरेक्शन ऐसे कर दीजिए। कैसे करना है मर्जी आपका है, जिस दिशा में करना है उस दिशा में आप इसको कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसा भी करना है आपको, जैसा भी लगे आप वैसे कर सकते हैं, ठीक है। अलाइनमेंट, अलाइनमेंट तो अभी मैंने बता दिया, टॉप है, मिडिल, फिर यहाँ चले जाएंगे बॉटम, ये नीचे चला जाएगा, ठीक है। मिडिल करेंगे बीच में आ जाएगा। और कन्वर्ट टू स्मार्ट आर्ट, अगर स्मार्ट आर्ट आपको यूज करना है तो स्मार्ट आर्ट भी आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। आप एक ब्लैंक ले लीजिए, एक और न्यू स्लाइड करिए, ब्लैंक लीजिए, डायरेक्ट लगता है आप यहाँ नहीं यूज करेंगे तो आप एक लेआउट के अंदर मान लीजिए इसी के अंदर, सॉरी इसी के अंदर हमें स्मार्ट आर्ट यूज करना है, तो यहाँ चलिए कौन सा स्मार्ट आर्ट लेना चाहते हैं, ये अब यहाँ यूज कर सकते हैं आप। जैसे यहाँ आपने दिखा दिया इनपुट, यहाँ लिख दिया आपने प्रोसेस, यहाँ लिख दिया आउटपुट। इससे आपकी डिजाइनिंग बहुत अच्छी हो जाती है, बहुत अच्छे ढंग से दिखता है। देखिए ये सब ना बॉक्स बनाना पड़ा ना ये एरो बनाना पड़ा, अपने आप बहुत अच्छी डिजाइन दिख रहा है। ये स्मार्ट आर्ट का कमाल, इसे हम चेंज भी कर सकते हैं कई ढंग से, आपको दिखाते हैं। ऐसे कर सकते हैं, इस टाइप से ऐसे भी कर सकते हैं। पहले कलर चेंज करना हो तो कलर भी चेंज कर लीजिए, इस कलर में करना हो ऐसे दिखेगा इस टाइप में। इसमें भी कोई अन्य कलर करना हो ऐसे कर सकते हैं, ऐसे इसका भी कलर इस टाइप से भी कर सकते हैं। देख रहे हैं आप, बहुत कुछ कर सकते हैं, करके देख लीजिएगा, आपके पास पर्याप्त समय होगा, करके देखिएगा इसमें कैसे कैसे कर सकते हैं हम, ठीक है। स्मार्ट आर्ट के लिए था ये ऑप्शन। और यहाँ पर अगर कोई आपको लेना है शेप वगैरह या कुछ अन्य चीज़ आपको लेना है तो आप ले सकते हैं। यहाँ पर इस, इसमें ही ये कोई डिब्बा वगैरह यूज करना है तो आप क्लिक करिए, वो वो बॉक्स आप क्लियर कर सकते हैं। अब इस बॉक्स को कुछ कलर करना है और तो आप यहाँ जाके कोई भी कलर ले सकते हैं, रेड कर दीजिए, रेड कलर हो जाएगा। बाहरी आउटलाइन चेंज करना है, देखिए ये बाहरी आउटलाइन दिख रहा होगा ना, देखिए ये अंदर का रेड है, बाहरी आपका ब्लू टाइप में दिख रहा है। इसे भी कुछ और करना है तो आप कर सकते हैं, ठीक है। इसको भी कुछ अलग इफेक्ट देना है, इस टाइप में कुछ आप परिवर्तन देखेंगे आप, देखिए थ्री डी टाइप में ऐसे, ये देखिए आपको दिख रहा है, इस टाइप में दिखने लगा। ऐसे आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर जाके अरेंज, अगर आपने दो ठो ले लिया है जैसे अब ऐसे ही एक और ले लिया कोई, अब इसको ले लिया। अब अरेंज में क्या होता है, जैसे इसको इसके नीचे करना है, यहाँ चलिए सेंड बैकवर्ड, देखिए ये पीछे चला गया, ये ऊपर आ गया, ध्यान से देखिएगा, ये ऊपर आ गया, ये पीछे चला गया। अब जो पीछे उसको ऊपर लाना है तो ब्रिंग टू फ्रंट, अब देखिए ये ऊपर आ गया, वो पीछे चला गया। देखा आपने, ये काम आप यहाँ से कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शन भी कंप्लीट हो गए। बाकी अगर हमने जो इसमें लिखा है, जैसे इसमें जो भी लिखा है, हमें कोई चीज सब जैसे लोरम ही सर्च करना है कि क्या टेक्स्ट में है, तो फाइंड में चलिए सर्च कर सकते हैं, सर्च बॉक्स आ जाएगा लोरम। देखिए आप देखिए सर्च करके दिखा दिया कि लोरम यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है ना। रिप्लेस में अगर लोरम हटा के मान लीजिए मुझे टाइगर करना है तो रिप्लेस में चलिए, ऊपर लोरम लिखा है, यहाँ रिप्लेस कर दीजिए टाइगर से, T I G E R tiger, replace all कर दीजिए। अब बता देगा कि एक रिप्लेसमेंट हुआ। अब देखिए जहां लोरम था वहां देखिए क्या लिख के आ गया, टाइगर, टाइगर लिख के आ गया, देखा आपने। हाँ, अब सेलेक्ट में अगर आपको सेलेक्ट ऑल करना है या कुछ एरिया सेलेक्ट करना, सेलेक्ट ऑल कर दीजिए, सारा सारा सेलेक्ट हो जाएगा। जैसे ये सेलेक्ट होता है वैसे सारा सेलेक्ट ऑल करेगा। यहाँ जैसे यहाँ आपने फिर से क्लिक कर दीजिए, फिर सेलेक्ट ऑल करना है, देखिए सारा, सारा सेलेक्ट हो गया। तो ये हमने पूरा बता दिया hometab के सभी ऑप्शन के बारे में, मैंने डिटेल में आपको बता दिया। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए ताकि आपके पास लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिल सके, और बेल आइकन पर क्लिक भी कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।